दोस्तो आज की सबसे पहली और बड़ी खबर जामूमों ने द्रोबदी मूर्मू को समर्थर देने का किया एलान बड़ी खबर है अठारे जुलाई को होने जारे राष्ट्रपती चुनाव में एंडिये की उमिद्वार द्रोबदी मूर्मू का जारखन मुक्ती मूर्चा ने समर्थर देने का फैसला कर लिया है जार्खन मुक्ती मोर्चा की सेंटरल कमीटी द्वारजारी पत्र में पार्टी के सभी सांसदों और विधायकों को द्रौपदी मुर्मू के पक्च में मतदान करने का निर्देश दिया गया है बड़ी खबर है मुख्यमंतरी से जुड़े awfuls of profit मामले में 5 अगस्त को होगी निर्वाचन आयोग में अगली सुनवाई जार्खन के मुख्यमंतरी हेमन सुरेन से जुड़ी उफिस आएउग में शुनवाई हुई मोख्यमंत्री का पक्ष एसके मेंदी रता ने रखा अब मामले में अगली सुनवाई 5 अगस्त को होनी है बीजेपी ने समय की मांग की थी गुरुवार को दोनों पक्ष के वकील पेश हुए लेकिन सुनवाई नहीं हुई बीजेपी की आगरक सुविकार करते हुए आयोग ने 5 अगस्त का समय दे दिया है बड़ी खबर है केवल 75 दिन तक फ्री लगेगी कोरोना की बूश्टर डोज देश में अब 18 वर्स से उपर के सभी लोगों को कोरोना वैक्सिन की बूश्टर डोज फ्री में लगाई जाएगी अभी तक 18 से 69 वर्स की उम्र की लोगों को प्राइवेट सेंटर पर ही बूश्टर डोज लगाई जा रही थी लेकिन अब सरकारी सेंटर्स पर भी बूश्टर डोज लगवा सकेंगे हलाकी सरकार ने इस पश्ट किया है कि फ्री में बूश्टर डोज केवल 75 दिन तक ही लगाई जाएगी आकडो कुमाने तो अभी तक देश की 96 परतिशत से अधिक आबादी को वैक्सिन की एक डोज लग चुकी है जबकि 87 परतिशत आबादी को दोनों डोज लग चुकी है बड़ी खबर है बिहार के पटना में आतंकियों के निशाने पर थे देश के परधान मंतरी स्री नरेंद्र मोदी बिहार की राधानी पटना में आतंकियों की बड़ी साजीस का पुलिस ने परदा फास कर दिया है इन आतंकियों ने परधानमंत्री नरेंदर मोधी के 12 जुलाई के पटना आने पर उनके कारेक्रम को निशाने पर रखा था। इनके इरादे भारत को 2047 तक इसलामी राष्टर बनाने के थे। अपने इस योजना की शुरुवात ये पटना से करने वाले थे। ये बड़ी वारदात करके दंगा फैलाने की फिराक में भी थे। इस बड़ी साजिस में शामिल जारखन के एक रिटायर्ट दारोगा को भी गिरप्तार किया गया है पुलीस को अभी गिरों के आधा दर्जन और गुर्गों की तलाश है। बड़ी खबर है सावन का महिना शुरू होने पर मुख्यमंत्री हेमन सुरेन ने दी बधाई। के वज़े से लगवक दो साल के बाद स्रावनी मेले का आयोजन किया जा रहा है मुख्यमंत्री हमत सुरेन ने इसको लेकर ट्विट करके कहा पवित्र स्रावन माह के शुब अउसर पर सभी को अनेक अनेक शुब कामना है और जुहार बाबा बैदनात आप सभी को स्वस्थ अमरीद रखे यही कामना करता हूँ जय बाबा बैदनात बड़ी खबर है देश को साल के अंत तक मिल जाएंगे अगनिवीर भारत सरकार ने भारती युवाओं के लिए एक एतिहासिक भरती योजना का एलान किया है सरकार अगनिपत योजना के तहत युवाओं को सेना में सेवा करने का मौका देगी लेकिन ये कोई आम योजना नहीं है इस योजना के जारी होते ही देश के अलग-अलग राजियों में जम कर विरोध और योजना के खिलाप हिंसा बड़े पैमाने पर देखने को मिली देश के विभिन हिस्सों में ट्रेनों को आग लगा दी गई तो कहीं सरकारी संपती को नश्ट कर दिया गया ये विरोध साब तोर पर दर्शाता है कि भारत में विरोजगार की समस्या कितनी कमभीर है बतादे की सेंटर फोर मौनिटरिंग इंडियन एकोनोमी के जारी किये गए रिपोर्ट की माने तो 2021 में देश का विरोजगारी दर 7 6 सुनिय परतिशत से बढ़कर 7.8 तीन परतिशत पर पहुँच गया था कहीं न कहीं यही कारण है कि सेना भरती अभियान की घोशना होने पर हर बार कम से कम 5 लाख उमिदवार आविदन करते हैं इतना बिरोध होने के बाद भी लाख लोगों ने अगनिपत हुजना के इश्व परसीद स्रावनी मेले की शुरुवात के साथ ही दर्शनार्थियों की भीड उमड पड़ी है पहले ही दिन अपरहन एक बजे तक एक लाख से अधीक सरधालो यहां इस्थित मनुकामना जो तिरलिंग का जलाभीशेक कर चुके हैं एक महिने तक चलने वाले इस मेल में जलाभीशेक और दर्शन का सिलसिला हर रोज सुब चार बजे से रात दस बजे तक जारी रहेगा बदादे की बिहार के सुल्तानगंज इस्थित उत्तर वाहिन गंगा से लेकर जारखंड के देवखर इस्थित बाबा धाम तक 108 किलोमीटर लंबे शेत्र में यह एशिय का सबसे लंबा मेला माना जाता है बताया गया है कि गुरुवार को सुब चार बजे से भक्तों को अरगा के जरिये जलाभीशेक की अनुमती दी गई बिहार के सुल्तानगंज से लेकर देवघर और दुम का इस्थित बासु की नात मंदिर तक का इस इलाका बोल बम के नार में देश में केवल चार या पाँच सरकारी बैंक होंगे मेडिया की खवरों को माने तो केंदर सरकार जल्द ही सारवजनिक शेतर के बैंकों के बिलाई के अगले दौर की शुरुवात कर सकती है इसके बाद देश में सारवजनिक शेतर के बैंकों की संख्या केवल चार या पांच रह जाएगी इसके लिए यह ब्यापक अध्यान किया जा रहा है केंद्र सरकार की योजना छोटे बैंकों को मिला कर देश के सबसे बड़े रीनदाता State Bank of India की तर चार या पांच बड़े और मजबूत बैंक बनाने की है बरतमान में भारत में सारवजनी शेत्र के साथ बड़े और पांच छोटे बैंक है जिन बैंकों के बिलाई की योजना बनाई जा रही है उनको अपना जवाब दाखिल करने को कहा गया है इस बारे में सरकार भारतिय बैंक संग यानी आये बिये के साथ भी ब्यापक बिचार भी मर्ष करेगी बतादी की तीन वर्स पहले 2019 में केंद्री ने दस राश्ट्रीकृत बैंकों के चार बड़े रिनिदाता बैंकों में बिलाई की घोशना की थी बड़ी खबर है ज्ञारखन में एक साथ 10,000 युवाउ को मिलेगी नौकरी ज्ञारखन के युवाउ के लिए बड़ी खुश खबरी है ज्ञारखन की हेमन सुरिन सरकार 10,000 युवाउ को एक साथ निउक्ती पत्र देने माली है जहारखन सरकार की ओर से सुल्ल जुलाई को जहारखन के राधानी राची के मुराबादी मैदान में रोजगार मेला का आयोजन किया जाएगा जिसमें बड़ी संख्या में युवाओं को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा इस संबन्ध में ज्हारखन के स्रम नियोजन मंत्री सत्यानद भोकता ने कहा कि विभिन कंपणियों में ज्हारखन के युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए राज्य सरकार रोजगार मेला का आयोजन कर रही है। इस रोजगार मेले में सैच्छनिक यूग्यता के आधार पर नौकरी और उसी के अनुसार वेतन दिया जाएगा। देश के दूसरे राज्यों के कमपनियों में भी रोजगार मिलेगा। वाहन मालिकों की और से लोगडाउन ओधी का टेक्स माप करने की मांग की जा रही है। उसके अलावा जो भी गाडियां बिना परमिट की वज़ज से सडक पर परिचालित नहीं हो पारे थी वैसी गाडियों को भी बिना दंड सुल्क के परमिट जारी किया जाएगा। दोस्तो खबर मौसम की जारखन में सत्रे जुलाई तक बारिच के आसार जारखन में सत्रे जुलाई तक बारिच की संभावना जताई गई है। मौसम बिभाग ने सत्रे जुलाई को जारखन की कई इलाकों में भारी बारिच की चिताउनी जारी की है। वहीं तापमान में भी गिरावट आने के संकेत दिये हैं। बरतमान में दीन का अतापमान 36 डिगरी के आसपास है। सत्रे जुलाई से इसमें 4-5 डिगरी तक की गिरावट आने की संभावना जताई जारी है। सत्रे जुलाई को जहारखंड के कई हिस्सों में बजरपात और मेग गर्जन के साथ भारी बारिश के चिताउनी जारी की गई है। खासतोर पर जहारखंड के उत्तर पूर्वी और दक्षिन पूर्वी हिस्सों में कई जगों पर भारी बारिश का अनुमान है। जारखंड के उत्तर पूर्वी जीलों में धनबाद के साथ जामताड़ा, गिरिडी, देवगर दुंका, पाकुड गोड़ा और साहिबगन जैसे जीले हैं इन जीलों में सत्रे जुलाई को कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है देश में पिछले 24 घंटे में आये कोरोना के 20,149 नए मामले भारत में कोरोना मामलों में एक बार फिर बड़ा उच्छाल सामने आया है स्वास्ति मंत्राले के अनुसार पिछले 24 घंटे में देश में 20,149 नए कोविड मामले सामने आये हैं ये बुद्वार के मुकाबले 19 परतिशत अधिक हैं। साथी पिछले 24 गंटे में कोरोना से देश में 38 लोगों की मौत भी हुई है। इसके साथ भारत में कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़कर 5,25,557 हो गई है। स्वास्ते मंत्राले के अनुसार देश में एक्टी मामलों की संख्या बढ़कर 1,36,076 हो गई है। पिछले 24 गंटे में इसमें 3,619 की बृधी हुई है। वहीं 16,482 लोग इस अवधी में कोरोना से रीकबर भी हुए हैं। फिलहाल देश में कोरोना से मिर्तियुदर अभी एक दस्पलो दो शुनिय परतिशत है। वहीं रीकबरी रेट 98 दस्पलो चार नौ परतिशत है। इस बिच देश भर में अभी तक कोरोना वैक्सीन की 199 कर से अधीक दोज लगाई जा चुकी है। 8000 रुपे बढ़ेगा। इसका मतलब है कि केंदर सरकार के करमचारियों का निवनतम बेतन 18000 रुपे से बढ़कर 26000 रुपे हो जाएगा।